एक बार की बात है जब एक शेर जंगल में सो रहा था उस समय एक चुहा उसके शरीर में उच्छल कूद करने लगा अपने मनोरंजन के लिए इससे शेर की नींद खराब हो गई और वो उठ गया साथ में गुस्सा भी हो गया वही फिर वो जैसे ही चुहे को खाने को हुआ तब चुहे ने उससे विनती करी कि उसे वो आजाद कर दे और वो उसे कसम देता है कि कभी यदी उसकी जरुरत पड़े तब वो जरुर से शेर की मदद के लिए आएगा चुहे की इस साहसिक्ता को देखकर शेर बहुत हसा और उसे जाने दिया कुछ महीनों के बाद एक दिन, कुछ शिकारी जंगल में शिकार करने आये और उन्होंने अपने जाल में शेर को फंसा लिया वही उसे उन्होंने एक पेर से बांध भी दिया ऐसे में परेशान शेर खुद को छुडाने का बहुत प्रयतन किया लेकिन कुछ करना सका ऐसे में वो जोर से दहाडने लगा, उसकी दहाड बहुत दूर तक सुनाई देने लगी वही पास के रास्ते से चुहा गुजर रहा था और जब उसने शेर की दहाड सुनी तब उसे आभास हुआ की शेर तकलीफ में है जैसे ही चुहा शेर के पास पहुचा वो तुरंट अपनी पैनी दातों से जाल को कुतरने लगा और जिससे शेर कुछ देर में आजाद भी हो गया और उसने चुहे को धन्यवाद दी बाद में दोनों साथ मिलकर जंगल की और चले गए सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि उदार मन से किया गया कार्या हमेशा फल देता है